N T A U G C NET यानी Nimi G net.
Download it on Google Play Store.
Hello नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम rohtash nimi है और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G net पर। दोस्तों आज से हम Data Interpretation शुरू करने वाले हैं और इसमें काफ़ी अलग-अलग तरह के क्वेश्चन आते हैं जो हमें पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब भी डीआई का नाम आता है तो दोस्तों काफ़ी जो दोस्त है वो घबरा जाते हैं, उनके दिमाग में ये होता है पता नहीं कैसे होते हैं ये क्वेश्चन, बहुत डिफ़िकल्ट होते हैं। लेकिन दोस्तों ऐसी कुछ भी बात नहीं है। हाँ थोड़े से मुश्किल ज़रूर होते हैं, लेकिन हम अगर मेहनत करें, कोशिश करें तो ऐसी बात नहीं है कि हम इनको कर नहीं सकते। अभी जो जून 2019 के अंदर जो Data Interpretation के क्वेश्चन आए थे वो वेरी इजी क्वेश्चन आए थे, आप किसी से भी पूछ सकते हैं। तो अगर हम मेहनत करें तो बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं। और आज की इस वीडियो में हम आपको Data Interpretation से रिलेटेड कुछ बेसिक टाइप के बारे में बताएंगे जो UGC NET के अंदर पूछे जाते हैं। और अभी ये जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं इसमें से करीब पाँच से छः बार आज तक क्वेश्चन आ चुके हैं, वो हम करके देखेंगे। तो चलिए दोस्तों अब हम शुरुआत करते हैं हमारी वीडियो की।
दोस्तों NTA UGC NET exam को देखते हुए हमने आप सभी के लिए एक स्पेशल पेड कोर्स लॉन्च किया है, complete study course for paper first. इस कोर्स में आपको क्या क्या मिलने वाला है? नंबर एक पे दोस्तों आपको ऑल टेन यूनिट स्टडी नोट्स मिलेंगे हिंदी इंग्लिश में। नंबर दो पे दोस्तों आपको ऑल टेन यूनिट की एड फ्री वीडियोस मिलेंगी। नंबर तीन पे दोस्तों आपको सभी शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर हिंदी इंग्लिश में मिलेंगे। नंबर चार पे दोस्तों आपको दो हज़ार बारह से लेकर दो हज़ार बीस तक जो भी हमारे क्वेश्चन आए हैं वो यूनिट वाइज किए हुए मिलेंगे। जैसे कि हमारे रिसर्च के क्वेश्चन आज तक जो आ चुके हैं वो अलग है, आईसीटी के अलग है, कम्युनिकेशन के अलग है, सभी यूनिट के क्वेश्चन आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। नंबर पांच पे दोस्तों जो सबसे यूनिक चीज आपको कहीं भी नहीं मिलेगी, हमने यूनिट में से सब टॉपिक वाइज क्वेश्चन भी अलग किए हुए हैं। जैसे कि रिसर्च में हम बात करें, type of research, type of hypothesis, type of sampling, इस तरह से हम बात करें टीचिंग में type of teaching method, model of teaching, इस तरह से सभी यूनिट के सब टॉपिक वाइज क्वेश्चन भी आपको अलग किए हुए मिलेंगे। नंबर छह पे दोस्तों आपको मोस्ट रिपीटेड होने वाले क्वेश्चंस के बारे में बताया जाएगा, इनके नोट्स दिए जाएंगे, इनकी वीडियोस आपको मिलेगी, प्लस में आपको लाइव मॉक टेस्ट भी मिलेगा इनका। दौरान आपको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें व्हाट्सएप पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आप पाँच सौ से लेकर हजार रुपए में इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं और समय समय पे ऑफर चेंज होता रहता है, तो आप नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहां से इस कोर्स को बाय कर सकते हैं। Thank you दोस्तों।
दोस्तों सबसे पहले हम जान लेते हैं कि Data Interpretation क्या होता है और इसमें UGC NET के अंदर किस तरह के ज़्यादातर क्वेश्चन आते हैं। देखिए Data Interpretation जैसा कि हिंदी के अंदर इसे जाने तो ये होता है आंकड़ा इंटरप्रिटेशन, यानी कि जो आंकड़े जो होते हैं हमारे पास उनको इंटरप्रिटेट करना, यानी कि उनको समझना। और इसके अंदर काफ़ी तरह के जो सवाल है वो हो सकते हैं हमारे, जैसे कि ये यहाँ पे देख सकते हैं कि टेबल चार्ट होता है एक, तो जैसे कि टेबल होगी, ये ज़्यादातर मोस्टली जो क्वेश्चन आते हैं दोस्तों UGC NET के अंदर वो टेबल से रिलेटेड आते हैं। और पहले जो क्वेश्चन आते थे वो ग्राफ से रिलेटेड, इस तरह से भी क्वेश्चन आए हैं।
और उसके बाद में जैसे कि ये पाई चार्ट है, पाई चार्ट से भी अभी काफ़ी क्वेश्चन आए हैं, पहले आए हैं 2012 से पहले बहुत क्वेश्चन आए हैं इसमें से। तो अभी भी ये करना ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि जो नया सिलेबस है उसके अंदर इन तीनों के बारे में बताया गया है। तो इन तीनों के बारे में हमें बेसिक जानकारी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और आज की इस वीडियो में मैं आपको एक जो डर है आपके अंदर वो निकाल दूंगा। आप लाइव देखना दोस्तों, कितने आसान क्वेश्चन आते हैं UGC NET के अंदर। अगर आप मेहनत करते तो बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। तो एक जो डर जो अपने अंदर जो बैठा हुआ है कि हम नहीं कर सकते, ये जो नहीं है ना, ये हटा दो और बस इतना रखो कि हम कर सकते हैं, ठीक है। और अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि बिल्कुल आसानी से आप किस तरह से कर सकते हैं। और एक चीज़ और है दोस्तों, जो Data Interpretation है इसके अंदर मुख्य रूप से क्या होता है, एक एडिशन की टिप्स हमें पता होना चाहिए, डिवीज़न पता होना चाहिए, मल्टीप्लिकेशन पता होना चाहिए, परसेंटेज का यूज़ होता है, एवरेज का यूज़ होता है, रेशो एंड प्रोपोर्शन का यूज़ होता है, इन सभी चीज़ों का यूज़ होता है। और इन सभी चीज़ों के बारे में हम इवनिंग की जो वीडियो होगी उसमें डिटेल में इन पाँच से छः जो ये चीज़ें हैं हमारे, इन सभी के बारे में डिटेल से मैं आपको बताऊंगा, हर एक की ट्रिक बताऊंगा। लेकिन अभी की वीडियो में हम आपको केवल बेसिक चीज़ें बता रहे हैं जिससे आपका जो डर है वो ख़त्म हो जाए। देखिए सबसे पहले हम ये क्वेश्चन करते हैं, ये जून 2012 के अंदर आया था। इसमें इन्होंने क्या क्या कहा है कि एक देश में कुल विद्युत उत्पादन यानी कि जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होते हैं वो कितनी है, 97 गीगावाट है। यहाँ पे इन्होंने ये दिया है, ये ग्राफ यानी कि ये पाई चार्ट यहाँ पे दिया हुआ है। और ये जो जितने 97 गीगावाट जो विद्युत उत्पादन इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होते हैं वो अलग-अलग जगह से होते हैं, उन सभी का डिवाइडेंस यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। देखिए कितने आसान क्वेश्चन पूछते हैं, अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 23 देखिए दोस्तों, इसमें कहा है कि विद्युत उत्पादन में वायु एवं सौर शक्ति का योगदान सुनिश्चित रूप से क्या है, ये हमें बताना है। ये देखिए यहाँ पे हमने इंग्लिश में भी दिया है, इंग्लिश में भी आप इसको पढ़ सकते हैं बिल्कुल आसानी से, कोई भी दिक्कत नहीं है। अब what is the contribution of wind and solar power in absolute term in the electricity generation, ठीक है, यानी कि विंड और सोलर एनर्जी से जो कंट्रीब्यूशन होता है वो कितना है वो हमें बताना है। देखिए इसके अंदर हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम देखते हैं वायु एवं सौर ऊर्जा कहाँ पे, ये देखिए ये यहाँ पे अपना ये कितना प्रतिशत है दोस्तों, ये है हमारे पास सात प्रतिशत है। और जो टोटल हमारे पास कितनी प्रोड्यूस होती है, 97 होती है। तो वायु एवं सौर ऊर्जा का कितना भाग है 97 के अंदर, ये हमें बताना है। तो इसका बिल्कुल सा आसान है दोस्तों, 97 मल्टीप्लाई बाई 7 यानी कि परसेंट है बटे में 100, ये करेंगे हम। अब देखिए 97 को जब हम 7 से मल्टीप्लाई करते हैं तो मैं आपको बता देता हूँ कितना होता है, एक मिनट में करके देख लेता हूँ। हाँ, ये होता है दोस्तों सिक्स सेवन नाइन ये होता है हमारा। जब 97 को 7 से मल्टीप्लाई करते हैं तो 679 होता है। अब इसे जब 100 से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा दोस्तों, यहाँ पे पॉइंट आ जाएगा, यानी कि दो डिजिट छोड़ के लास्ट से हमारे पास पॉइंट आ जाएगा। और ये जो हमारा ऑप्शन है दोस्तों, ये ऑप्शन नंबर ए है, यहाँ से हम बिल्कुल आसानी से निकाल सकते हैं। और ये जो है दोस्तों, ये हमारा जून 2012 के क्वेश्चन पेपर में आया हुआ है। तो देख सकते हैं आप कितना आसान क्वेश्चन है। और अब हम आगे देखते हैं, जैसे ये सेकंड नंबर क्वेश्चन है, विद्युत उत्पादन में नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों का योगदान सुनिश्चित रूप से क्या है। नवीकरणीय यानी कि रिन्यूएबल एनर्जी, यानी कि जिसे हम बार बार यूज कर सके, वो हमें बताना है। तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि रिन्यूएबल एनर्जी इनमें से कौन सी है। अब देखिए, नाभिकीय ऊर्जा है वो रिन्यूएबल एनर्जी नहीं है। इसके अंदर रिन्यूएबल एनर्जी कौन कौन सी होगी, एक तो वायु एवं सौर ऊर्जा और दूसरी होगी तापीय शक्ति। ये जो दो चीज़ें, ये हमारी रिन्यूएबल एनर्जी होगी। तो इन दोनों को मिला के हम देखते हैं कि 97 के अंदर इनका कितना भाग है। अब देखिए 20 और 7 को मिलाएंगे तो कितना हो जाएगा, 27 हो जाएगा। और 97 में से हमें निकालना है, 97 मल्टीप्लाई 27 बटे में 100 करेंगे। अब देखिए 97 को जब हम 27 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास 2619 यहाँ पे आ जाएगा। और फिर नीचे क्या है, 100 है, 100 से जब इसको डिवाइड करेंगे तो पॉइंट कितने दो के बाद लग जाएगा, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, 26.19 इसका आंसर आ जाएगा, जो ऑप्शन नंबर बी में दिया है। तो देखा दोस्तों, यहाँ पे आप बिल्कुल आसानी से इन क्वेश्चन को निकाल सकते हैं। और अब मैं एक और क्वेश्चन दिखा देता हूँ इसी से रिलेटेड, जो बिल्कुल आसान है, जिससे आप आसानी से समझ जाएंगे।
दोस्तों अगर आपको यूजीसी नेट पेपर सेकंड सभी सब्जेक्ट के 2012 से लेके 2023 तक क्वेश्चन पेपर चाहिए विद ऑफिशियल आंसर की और आंसर टिक, तो आप हमारी वेबसाइट nimi ji net ज़रूर विजिट करना। यहाँ पे आपको सभी सब्जेक्ट के क्वेश्चन पेपर के साथ साथ स्टडी नोट्स भी मिलने वाले हैं। अगर आपको स्टडी नोट्स भी चाहिए प्लस में लाइव मॉक टेस्ट भी लेने हैं तो हमारी वेबसाइट nimi ji net ज़रूर विजिट करना। Thank you दोस्तों।
अब ये देखिए दोस्तों, ये दिसंबर 2011 के अंदर आया है। इसने ये क्या कहा है कि विभिन्न क्षेत्रों से कुल CO2 उत्सर्जन 5 mm है, MMT है, ठीक है। जो CO2 है वो कितना है, 5 MMT है। तो अब नीचे ये इन्होंने एक पाई ग्राफ दिया है, यहाँ से हमें क्वेश्चन निकालना है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 23, इसमें क्या कहा है, what is the absolute CO2 emission from domestic sector. Domestic sector से उत्सर्जन कितना है वो हमें बताना है। अब देखिए डोमेस्टिक सेक्टर कितना है, यहाँ पे 15% दिया है, तो 5 MMT का पंद्रह परसेंट कितना होगा वो निकालते हैं। ये देखिए फाइव गुना में पंद्रह हमने किया, ये पाँच ये ले, ले लिया, टोटल है पाँच हमारा, और परसेंटेज कितना दिया है पंद्रह परसेंटेज, मल्टी वो डिवाइड बाय हंड्रेड। अब देखिए पंद्रह पंजे पिचहत्तर, सेवेंटी फाइव यहाँ से हमारा आ गया, और नीचे क्या है हंड्रेड है, हंड्रेड से इसको डिवाइड करेंगे तो टू डिजिट छोड़ के हमारा डेसिमल लगेगा, यानी कि फाइव छोड़ दिया, सेवन छोड़ दिया, यहाँ पे हमारा डॉट लग जाएगा और यहाँ पे हमारी जीरो आ जाएगी। और ये आंसर किस में है दोस्तों, ये हमारा ऑप्शन नंबर जो डी दिया है यहाँ पे इसका आंसर दिया हुआ है। तो देख सकते हैं दोस्तों आप बिल्कुल आसानी से किस तरह से हमारे क्वेश्चन निकल रहे हैं, कोई भी घबराने वाली बात नहीं है, बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा ध्यान देने की आवश्यकता है। और इसी से रिलेटेड एक और क्वेश्चन है वो और मैं दिखा देता हूँ आपको। अब देखिए इसमें भी यही कहा है कि इसमें जो सी ओ टू है वो टोटल कितना है, फाइव एम एम टी है। अब इसमें देखते हैं संयुक्त थर्मल पावर और परिवहन क्षेत्रों से निरपेक्षित सी ओ टू उत्सर्जन किया है, यानी कि इसके अंदर हमें दो का कॉम्बिनेशन करके बताना है, एक तो थर्मल पावर और दूसरा है ट्रांसपोर्ट सेक्टर। अब देखिए इसके अंदर थर्मल पावर कितना है, ये थर्टी फाइव है, ये हमने लिख लिया, और प्लस में ट्रांसपोर्ट सेक्टर कितना है, ये थर्टी है, यानी कि तीस है। टोटल कितना हो गया दोस्तों हमारे पास हो गया सिक्सटी फाइव यहाँ से हो गया। अब इन दोनों का हमें बताना है कि फाइव एम एम टी में कितना योगदान है वो हमें बताना है। अब देखिए इन दोनों का जो हमने जोड़ है वो कितना किया, किया था दोस्तों, सिक्सटी फाइव किया था, और हमें किस में से बताना है, फाइव एम एम टी में से बताना है। तो इसके लिए क्या होगा, फाइव मल्टीप्लाई बाय सिक्सटी फाइव और डिवाइड बाय हंड्रेड, ठीक है। तो अब इसमें दोनों कर करके देखते हैं, फाइव को जब हम सिक्सटी फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारे पास तीन सौ पच्चीस आएगा, और जब हम डिवाइड बाय हंड्रेड करेंगे तो दो डिजिट छोड़ के यहाँ पे हम डेसिमल लगाएंगे, तो क्या आ जाएगा आंसर हमारा थ्री पॉइंट टू फाइव इसका आंसर आ जाएगा, और जो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है। तो दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हैं कि कितने आसान क्वेश्चन आते हैं UGC NET के अंदर। और वैसे तो देखिए दोस्तों इसमें दो हज़ार बारह से अभी तक कोई क्वेश्चन नहीं आया है, लेकिन अब की बार शायद उम्मीद है क्या पता आ जाए। उम्मीद बहुत कम है, लेकिन हम बिल्कुल भी मना भी नहीं कर सकते कि ये बिल्कुल नहीं आ सकता, आ सकता है, इसलिए हमने ये, ये क्वेश्चन आपको करवा दिया। तो दोस्तों ये क्वेश्चन अगर इस तरह के और कोई क्वेश्चन मिले तो आप करके देखना, या फिर आप इन्हीं क्वेश्चन को रिपीट कर सकते हैं। और इवनिंग की जो वीडियो होगी दोस्तों, इवनिंग की वीडियो में हम आपको ये जो है सभी एवरेज है, जैसे हमारा एवरेज हो गया, परसेंटेज हो गया, मल्टीप्लिकेशन हो गया, इन सभी की ट्रिक बताएंगे कि किस तरह से आपको मल्टीप्लिकेशन करना है, किस तरह से परसेंटेज निकालने हैं, कैसे जमा करना है, कैसे घटाना है, इन सभी के बारे में हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। तो दोस्तों आज के लिए बस।
दोस्तों NTA UGC NET exam को देखते हुए हमने आप सभी के लिए एक स्पेशल पेड कोर्स लॉन्च किया है, complete study course for paper first. इस कोर्स में आपको क्या क्या मिलने वाला है, नंबर एक पे दोस्तों आपको all ten unit study notes मिलेंगे हिंदी इंग्लिश में। नंबर दो पे दोस्तों आपको ऑल टेन यूनिट की एड फ्री वीडियोस मिलेंगी। नंबर तीन पे दोस्तों आपको सभी शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर हिंदी इंग्लिश में मिलेंगे। नंबर चार पे दोस्तों आपको दो हज़ार बारह से लेकर दो हज़ार तक जो भी हमारे क्वेश्चन आए हैं वो यूनिट वाइज किए हुए मिलेंगे। जैसे कि हमारे रिसर्च के क्वेश्चन आज तक जो आ चुके हैं वो अलग है, आईसीटी के अलग है, कम्युनिकेशन के अलग है, सभी यूनिट के क्वेश्चन आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। नंबर पांच पे दोस्तों जो सबसे यूनिक चीज आपको कहीं भी नहीं मिलेगी, हमने यूनिट में से सब टॉपिक वाइज क्वेश्चन भी अलग किए हुए हैं। जैसे कि रिसर्च में हम बात करें type of research, type of hypothesis, type of sampling, इस तरह से हम बात करें टीचिंग में type of teaching method, model of teaching, इस तरह से सभी यूनिट के सब टॉपिक वाइज क्वेश्चन भी आपको अलग किए हुए मिलेंगे। नंबर छह पे दोस्तों आपको मोस्ट रिपीटेड होने वाले क्वेश्चंस के बारे में बताया जाएगा, इनके नोट्स दिए जाएंगे, इनकी वीडियोस आपको मिलेगी, प्लस में आपको लाइव मॉक टेस्ट भी मिलेगा इनका। दौरान आपको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें व्हाट्सएप पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आप पाँच सौ से लेकर हजार रुपए में इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं और समय समय पे ऑफर चेंज होता रहता है, तो आप नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहां से इस कोर्स को बाय कर सकते हैं। Thank you दोस्तों।